om shanti. आज है 26 मई 2021 के साकार महावाक्य। आज मीठे बाबा ने हम बच्चों को श्रेष्ठाचारी देव स्वरूप को प्राप्त करने की विधि बताई। मीठे बच्चे, निश्चय बुद्धि बन बाप की हर आज्ञा पर चलते रहो। आज्ञा पर चलने से ही श्रेष्ठ बनेंगे। आज मुरली में प्रश्न है, किन बच्चों को सच्चा सच्चा खुदाई खिदमतगार कहेंगे? किन बच्चों को सच्चा सच्चा खुदाई खिदमतगार कहेंगे? तो बाबा ने कहा, जो राजाई पाने का पुरुषार्थ करते हैं और दूसरों को भी आप समान बनाते हैं, ऐसे ईश्वरीय सेवा पर लगने वाले बच्चे सच्चे सच्चे खुदाई खिदमतगार हैं। उन्हें देखकर दूसरे भी सहयोगी बनते हैं। om shanti. तुम जब यहाँ बैठते हो तो सबको कहना है कि शिव बाबा को याद करो। यह तो तुम जानते हो शिव बाबा हैं, उनके मंदिर में भी जाते हैं, परंतु यह कोई भी नहीं जानते कि शिव बाबा कौन हैं, सिवाय तुम बच्चों के। तो शिव बाबा की याद दिलानी है। यहाँ अर्थात बाबा के सन्मुख बैठे कईयों का बुद्धि योग कहाँ कहाँ भटकता रहेगा, इसलिए तुम्हारा फर्ज है, है याद दिलाना। भाइयों बहनों, बाप को याद करो, जिस बाप से वर्षा मिलना है। तुम अभी सच्चे भाई बहन हो, वह तो सिर्फ मेल फीमेल के कारण भाई बहन कह देते हैं। लेक्चर्स में भी ऐसे कहेंगे ब्रदर्स सिस्टर्स, वह है भाई बहन शरीर के नाते से। वहाँ यह बातें नहीं हैं। यहाँ तो आत्माओं को समझाया जाता है कि अपने रचयिता बाप को याद करो, उससे वर्षा मिलना है। दोनों में फर्क है ना। भाई बहन अक्षर तो कॉमन है। यहाँ बाप बच्चों को कहते हैं मुझ बाप को याद करो। वह शिव बाबा है रूहानी बाप, और प्रजापिता ब्रह्मा है जिस्मानी बाप। तो बाप दादा दोनों कहते हैं बच्चे बाप को याद करो और कहाँ भी बुद्धि योग न जाए। बुद्धि बहुत भटकती है। भक्ति मार्ग में भी ऐसा होता है। कृष्ण के आगे व किसी भी देवता के आगे बैठते हैं, माला फेरते हैं, बुद्धि कहाँ कहाँ भागती रहती है। देवताएं कौन हैं, उनको यह राजाएं कैसे मिली, कब मिली, यह किसी को पता नहीं है। सिख लोग जानते हैं गुरु नानक ने सिख धर्म स्थापन किया, फिर उनके गुरु पोतरे चले आते हैं, वह पुनर्जन्म में आते रहते हैं। यह बातें कोई जानते नहीं। सदैव थोड़े ही गुरु नानक को याद करेंगे। अच्छा समझो गुरु नानक को व बुद्ध को व कोई भी अपने धर्म स्थापक को याद करते हैं, परंतु यह किसी को पता थोड़े ही है।
कि अभी वह कहाँ है। वह तो कह देते हैं ज्योति ज्योत समाया, वाणी से परे चले गए, या कह देते हैं कृष्ण हाजिरा हजूर हैं, जिधर देखो कृष्ण ही कृष्ण है, राधे ही राधे हैं, ऐसे कहते रहते हैं। बाप बैठ समझाते हैं, तुम भारतवासी देवता थे, तुम्हारी सूरत मनुष्य की, सीरत देवताओं की थी। देवताओं के चित्र तो है ना, चित्र ना होते तो यह भी समझते नहीं। बाबा कहते चित्र है इसलिए समझाना कितना सहज है कि देवताएं इस धरती पर ही राज्य करते थे। राधे कृष्ण के साथ फिर लक्ष्मी नारायण का क्या संबंध है, यह बाप ही आकर समझाते हैं। तुम कोई को भी समझा सकते हो, यह तो निराकार बाबा हमको समझाते हैं। वास्तव में निराकार तो सभी हैं, आत्मा निराकार है, फिर इस साकार द्वारा बोलती हैं। निराकार तो बोल न सके, तुम समझा सकते हो। हमारा बाबा सो हमारा बाबा है। शिव बाबा ज्ञान का सागर, शांति का सागर है, बेहद का बाप है। उनको ही शरीर तो चाहिए ना। खुद कहते हैं हम इस ब्रह्मा तन में आता हूँ, तब तो इस ब्राह्मण धर्म की स्थापना हो। ब्रह्मा द्वारा रचना होती ही है ब्राह्मणों की, तो बाप ब्राह्मण बच्चों को ही समझाते हैं, दूसरे किसी को नहीं समझाते, बच्चों को ही समझाते हैं। ऐसे नहीं कि हम शिव बाबा के बच्चे हैं इसलिए भगवान हैं, नहीं, बाप बाप हैं, बच्चे बच्चे हैं। हाँ, जब बच्चा बड़ा हो, बाप बने, बच्चे पैदा करे, तब बाप कहा जाए। इनके तो ढेर बच्चे हैं ना, बच्चों को ही समझाते हैं। जो निश्चय बुद्धि है, निश्चय बुद्धि बाप की आज्ञा पर चलेंगे, क्योंकि श्रीमत से ही श्रेष्ठ बन सकते हैं। अभी तुम जानते हो हम उन देवताओं जैसे बन रहे हैं। जन्म जन्मांतर हम देवताओं की महिमा गाते आए हैं। अब हमको श्रीमत पर ऐसा बनना है। राजा स्थापन होनी है। सब तो पूरी रीति श्रीमत पर नहीं चलेंगे, नंबरवार चलेंगे, क्योंकि बहुत बड़ी राजाई है। राजाई में प्रजा, नौकर, चाकर, चंडाल आदि सब चाहिए। ऐसी चलन वालों का भी साक्षात्कार होगा कि चंडाल की फैमिली में जाएंगे। चंडाल एक तो नहीं होगा, उनकी भी फैमिली होंगी। चंडाल की भी यूनियन होती है, सब आपस में मिलते हैं। स्ट्राइक आदि करे तो सब काम छोड़ दे। बाबा इस दुनिया की बात बता रहे हैं, सतयुग में तो ऐसी बातें होती नहीं। तुम्हारा एक चित्र भी है जिस पर तुम पूछते हो कि क्या बनना चाहते हो, बैरिस्टर बनेंगे या देवता बनेंगे।
तुम्हारी सारी राजधानी स्थापन हो रही है, कम थोड़े ही हैं। बेहद का बाप बेहद की बातें बैठ समझाते हैं। यह बुद्धि में बैठ जाना चाहिए। हम भविष्य के लिए पुरुषार्थ कर ऊंच पद पाएंगे। श्रीमत पर हम श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ राज्य पद पाएंगे। और फिर दूसरों को जब आप समान बनाएं तब कहा जाए खुदाई खिदमतगार। किसी का कुछ भी छिपा नहीं रह सकता। बाबा कहते अच्छा करते हैं वो भी छिपा नहीं रह सकता, विकर्म करेंगे तो भी छिपा नहीं रहेगा, आगे चल सब मालूम पड़ेगा। इसको ही ज्ञान का प्रकाश कहा जाता है। रोशनी मिल जाती है, मनुष्य को कुछ भी पता थोड़े ही पड़ता है। बॉम्ब्स भी अंदर बनाते रहते हैं, कोई भी चीज़ रखने के लिए थोड़ी बनाई जाती है। पहले पहले तलवार से लड़ाई चलती है, फिर बंदूक आदि बनाई, काम में लाने के लिए, रखने के लिए नहीं। समझते भी हैं इसमें मौत होगा। ट्रायल तो की है ना, हिरोशिमा में एक बॉम्ब से कितने मरे थे। उसके बाद देखो कितनी उन्नति की, कितने ढेर मकान बनाए। अब ऐसा विनाश नहीं होगा जो हॉस्पिटल में पड़े रहे। हॉस्पिटल आदि तो रहेंगे ही नहीं, इसलिए अर्थक्वेक आदि इकट्ठी होंगी। कुदरती आपदाओं को कोई रोक नहीं सकता। बाबा अंतिम समय का सीन बता रहे हैं कि हर तरफ से उपद्रव होंगे, प्रकृति, आत्मा, रोग आदि सब प्रकार के उपद्रव होंगे। कहते भी हैं यह सब ईश्वर के हाथ में है। अब तुम बच्चे समझते हो विनाश तो होना ही है, अकाल पड़ना है, पानी नहीं मिलेगा, सो तो तुम जानते हो, कोई नई बात नहीं है। कल्प पहले भी ऐसा हुआ था। कल्प का ज्ञान तो कोई में है नहीं। कहते भी हैं क्राइस्ट से तीन हजार वर्ष पहले पैराडाइज था, फिर शास्त्र में कल्प की आयु लाखों वर्ष लिख दी है। कोई का भी अटेंशन नहीं जाता, सुनकर फिर अपने धंधे आदि में लग जाते हैं। तो अब बाप बच्चों को समझाते हैं, अब जल्दी जल्दी पुरुषार्थ करो, याद में रहो तो खाद निकल जाएंगी। तुमको यहाँ ही सतो प्रधान बनना है, नहीं तो सजाएं खाकर फिर अपने अपने धर्म में चले जाएंगे। श्रीमत भगवान की मिलती है। श्री कृष्ण तो राजकुमार हैं, वह क्या किसी को मत देंगे। इन बातों को दुनिया में कोई भी नहीं जानते। प्यार से समझाना है कि शिव बाबा को याद करो। शिव बाबा खुद कहते हैं कि माम एकम याद करो, वह भी कल्याणकारी है। और संग तोड़ एक संग जोड़ना है। तुम हो भारत का बेड़ा पार करने वाले। सत्यनारायण की कथा भी भारत से ही ताल्लुक रखती है।
और धर्म वाले कभी सत्यनारायण की कथा नहीं सुनेंगे। यह कथा सुनेंगे भी वह जो नर से नारायण बनने वाले आदि सनातन देवी देवता धर्म वाले होंगे, वही अमर कथा सुनेंगे। अमर लोक में देवी देवता थे तो ज़रूर अमर लोक में अमर कथा से यह पद पाया होगा। एक एक बात याद करने लायक है। बाबा कहते ये सब बातें कितनी रूहानी अलौकिक हैं और कितना गुह्य राज है इन सब बातों में। एक बात भी बुद्धि में अच्छी रीति बैठ जाए तो सब आ जाएंगे। बाप को याद करना है और स्वदर्शन चक्र ध्यान में रखना है। शिव बाबा के साथ यहाँ पार्ट बजा रहे हैं, फिर जाना है अपने घर। बाप ही समझाते हैं सच क्या है, झूठ क्या है। सत्य एक है, बाकी सब झूठ है। लंका में रावण था, एक की बात है क्या? सतयुग त्रेता में तो ऐसी बात होती नहीं है। यह सारी मनुष्यों की दुनिया लंका है, यह है ही रावण राज्य। सब सीताएं एक राम को याद करती हैं, अथवा सब भक्तियाँ सजनियाँ एक भगवान शिव बाबा साजन को याद करती हैं, क्योंकि रावण राज्य है। सन्यासी इन बातों को समझ न सके। सब दुखी हैं, शोक वाटिका में हैं। शोक वाटिका है कलयुग, अशोक वाटिका है सतयुग। यहाँ तो कदम कदम पर शोक अर्थात दुख है। तुमको बाबा अशोक, अशोक अर्थात जहाँ कोई शोक दुख आदि नहीं होगा, ऐसे स्वर्ग में ले जाते हैं। यहाँ तो मनुष्य कितना शोक करते हैं, कोई मर जाता है तो जैसे पागल हो जाते हैं। स्वर्ग में तो यह सब बातें होती नहीं, अकाली मृत्यु कभी होती नहीं। जो स्त्री विधवा बने वहाँ तो समय पर सब एक चोला छोड़ जाकर दूसरा लेते हैं। मेल व फीमेल का लेंगे तो यह साक्षात्कार हो जाएगा, पिछाड़ी में सब मालूम पड़ जाएगा कौन कौन क्या बनेंगे। फिर उस समय कहेंगे हमने इतना समय मेहनत नहीं की, परंतु उस समय कहने से क्या होगा, परंतु उस समय कहने से क्या होगा, समय तो बीत गया ना। इसलिए बाप कहते हैं बच्चे मेहनत करो, सर्विस में सच्चे राइट हैंड बनो तो राजाई में आ जाएंगे, तो राजाई में आ जाएंगे। सर्विस में लगे रहो। मिसाल भी है ना, कैसे कुटुंब के कुटुंब सर्विस में लग पड़े हैं। कहेंगे इस कुटुंब ने कर्म ऐसे अच्छे किए हुए हैं जो सब ईश्वरीय सर्विस में लग गए हैं।
माँ बाप बच्चे, यह तो अच्छा है ना। सर्विस पिछाड़ी चक्र लगाते रहते हैं। तुम बच्चों को बहुत उल्लास होना चाहिए। कैसे मनुष्यों को रास्ता बताए जो उन्हों की आत्मा खुश हो। कितनों को रास्ता बताते हो। यह तुमने प्रजा बनाई, बीज बोया ना। अर्थात जितनी मनुष्य आत्माओं को बाबा का परिचय देंगे वो समझो आपकी राजधानी तैयार हो रही है। जमते जाम अर्थात जन्मते ही राजा तो कोई होता नहीं। अर्थात बाबा कह रहे हैं राजा बनने के लिए पुरुषार्थ और सेवा तो करनी होगी ना। पहले प्रजा के अधिकारी होते हैं, फिर पुरुषार्थ करते करते क्या से क्या बन सकते हैं। तुमको सर्विस पर देख औरों को भी उमंग होगा, हम भी क्यों न ऐसा पुरुषार्थ करें, नहीं तो फिर कल्प कल्प ऐसा हाल होगा। बहुत आएंगे पछताएंगे। उस समय जैसे दुख मनुष्य सारी आयु में कभी नहीं देखते। बाबा कहते जब पुरुषार्थ नहीं करेंगे, अपने पद से वंचित होंगे तो ऐसी स्थिति का अनुभव होगा। इसलिए ऐसी स्थिति से बचने के लिए बाबा कहते हैं पहले बाबा को अच्छी रीति याद कर अपना पद पाने का पुरुषार्थ करना है। श्रीमत पर नहीं चलने के कारण पिछाड़ी में ऐसा दुख देखेंगे, बात मत पूछो, क्योंकि अनेक विक्रम किए हैं। बाबा रास्ता भी बहुत सहज बताते हैं। सिर्फ बाप को याद करना है, औरों को भी यह रास्ता बताओ। तुम देवी देवता धर्म के थे, जैसे क्रिश्चियन धर्म के मनुष्य, इस्लाम धर्म के मनुष्य हैं, वैसे यह है। यह है सबसे पवित्र, इन जैसा धर्म कोई हो नहीं सकता। आधा कल्प तुम पवित्र रहते हो, स्वर्ग और नर्क गाया हुआ है। हेवन किसको कहा जाता है यह भी किसी को पता नहीं है। बाप भारत में ही आकर बच्चों को जगाते हैं। पाँच हजार वर्ष की बात है, जो स्वर्गवासी थे वही अब नरकवासी बने हैं। फिर बाप आकर पावन स्वर्गवासी बनाते हैं। एक साजन शिव बाबा आकर सब आत्मा रूपी सजनियों को अपने अशोक वाटिका स्वर्ग में ले जाते हैं। तो पहले पहले सबको यह कहो कि बाप को याद करो, नहीं तो यहाँ बैठे बैठे बुद्धि कहाँ कहाँ भटकती रहती है। भक्ति मार्ग में भी यही हाल होता है। बाबा अनुभवी है ना, सबसे अच्छा धंधा जवाहरत का होता है। उसमें सच और झूठ का बड़ा मुश्किल समझते हैं। अर्थात बाबा कह रहे हैं इस धंधे में बहुत तीक्ष्ण बुद्धि की आवश्यकता है, तभी परख सकते हैं सच क्या है और झूठ क्या है। यहाँ भी सच छिपा हुआ है, झूठ ही झूठ चलता रहता है। यह भी ड्रामा में नूंद है। तुम जानते हो हम सब ड्रामा के एक्टर्स हैं, इनसे कोई भी नहीं निकल सकता, कोई भी मोक्ष को पा नहीं सकता। विवेक से काम लेना होता है।
पार्ट में चलते ही जाते हैं, फिर कल्प बाद ही पार्ट रिपीट करेंगे। तुम देखेंगे कैसे मनुष्य मरते हैं। विनाश होना है, सब आत्माएं निर्वाण धाम में चली जाएंगी। यह बुद्धि में ज्ञान है। सर्विस पर लगे रहने से बहुतों का कल्याण होगा। सारा परिवार ही इस ज्ञान में लग जाए तो बड़ा वंडर हो जाएगा। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। आज की सारी मुरली से धारणा के लिए सार हैं। उसमें पहला है, बाबा बोले पिछाड़ी की दर्दनाक सीन से व दुखों से छूटने के लिए अभी से बाप की श्रीमत पर चलना है। आप समान बनाने की सेवा श्रीमत पर करनी है। दूसरा है, सर्विस में बाप का राइट हैंड बनना है। आत्मा को खुश करने का रास्ता बताना है। सबका कल्याण करना है। सबका कल्याण करना है। आज बाबा ने वरदान दिया सदा मर्यादाओं की लकीर के अंदर रहने की केयर करने वाले मर्यादा पुरुषोत्तम भव। सदा मर्यादाओं की लकीर के अंदर रहने की केयर करने वाले मर्यादा पुरुषोत्तम भव। स्पष्टीकरण है, जो बच्चे अपने आप को एक ही बाप अर्थात राम की सच्ची सीता समझकर सदा मर्यादाओं की लकीर के अंदर रहते हैं, अर्थात यह केयर करते हैं, अर्थात अटेंशन रखते हैं, वह केयरफुल सो चीयरफुल अर्थात सदा हर्षित स्वतः रहते हैं। तो सवेरे से रात तक के लिए जो भी मर्यादाएं मिली हुई हैं उनकी स्पष्ट नॉलेज बुद्धि में रख स्वयं को सच्ची सीता समझकर मर्यादाओं की लकीर के अंदर रहो, तब कहेंगे मर्यादा पुरुषोत्तम। आज का स्लोगन है, सेवा की अति में नहीं जाओ, सेवा और स्वपुरुषार्थ का बैलेंस रखो। सेवा की अति में नहीं जाओ, सेवा और स्वपुरुषार्थ का बैलेंस रखो। अच्छा, om shanti.